हेलो दोस्तों, आज हम जानते हैं कि United Kingdom, England and Great Britain में difference क्या है So, basically United Kingdom क्या है ये Scotland, England, Wales and Northern Ireland के लेके बना हुआ है So, आप यहाँ जैसे देख सकते हैं कि जो परपल कलर में जो है ये परपल कलर वाला, ये है Scotland और ये जो है England ये जैसे है हमारा Northern Ireland वो जो Light Red कलर वाला और ये येलो वाला है क्या? ये येलो वाला है Wales So, इन चारो को मिला के होता है United Kingdom So, England और United Kingdom सेम चीज नहीं है United Kingdom चारो कंट्री को लेके और चारो आईलन्ड समों पर लेके ये बनाया जाता है Similarly, आपको ये ही आद रखना है कि United Kingdom के अंडर आईलन्ड नहीं आता है आईलन्ड एक सेपारेट कंट्री है इसका खुद का एक अलगसी कंट्री है और ये अलगसी कंट्री है लेकिन ये चारो कंट्री इसको तो कंट्री नहीं बोला जता है United Kingdom को कंट्री बोला जता है ये चारो जो है Scotland, England, Wales and Northern Ireland United Kingdom के अंदर आते हैं लेकिन ये जो Scotland है ये भी कभी-कभी डिमांड करते हैं कि उनको अपनी अलगसी कंट्री चाहिए और United Kingdom के तरब से Scotland को कुछ हिस्सा तक स्वायतत्ता दी गई है तो बेसिकली ये होता है United Kingdom और जो हमारा ये वाला है ग्रीन पर्सन वाला है ये वाला है England एंड हमारा Great Britain क्या होता है Great Britain है वो Northern Highland के हिस्से को छोड़ दो जो बाक की चो रहा दाट इस ये वाला हिस्सा दाट इस Scotland वाला हिस्सा ये England वाला हिस्सा और वह वेस्टिम को मिला के बोला जाता है कि Great Britain हाला कि Great Britain United Kingdom को उनकी एक कांट्री का दिया हुआ है फिर भी इनका जो वेहिकल के नंबर से वो UK से स्टार्ट नहों होके जी स्टार्ट होता है तो ये बैसिकली ये सब होता है United Kingdom और Great Britain और England को बीच में डिफरेंस इस इस सिमिली इयर मैंने कुछ ये ड्रोइंग क्या हुआ है आप देख सकते है ये जो आईलन में क्रॉस मार्ख है आईलन में ये आईलन में क्रॉस मार्ख है इसका मतलब आयलन इस नाज देर इन United Kingdom So United Kingdom which is considered as a country has England plus Scotland प्लस ये छोटा साव वेल्स लॉस नर्दन आयलान एं ग्रेट वितन किस्पो इंगलान लॉस स्कोटलान लॉस वेल्स इस पो बोला जाता है ग्रेट वितन थैंक यू